दिल्ली के फेमस छोले कुलचे खाने के लिए दिल्ली क्यों जाना, हम घर पे ही बनाएंगे। बहुत आसान होते हैं बनाना इन्हें। तो चलिए, वैसे तो दिल्ली के जो छोले कुलचे होते हैं, जो छोले होते हैं वो मटर से बनते हैं, यानी वो लोग मटर के छोले बनाते हैं, लेकिन हम बनाएंगे इन्हें छोले से ही। आप मटर से भी बना सकते हो। तो सिंपल मैंने छोले को रात भर पानी में भिगो दिया था चने को, और इसके बाद में देखिए कुछ पानी के साथ में इसे हमें अच्छे से पकाना है, जिससे कि बिल्कुल जो चना है अच्छे से मैश हो जाए। अब हमने यहाँ लिया है दो कटोरी मैदा। मैदा में डाल दिया है हमने एक चम्मच नमक। अब इसमें डाल रही हूँ दो चम्मच, दो छोटी चम्मच, मैं यहाँ सारी छोटी चम्मच का यूज़ कर रही हूँ, दो छोटी चम्मच पिसी हुई शक्कर। अब यहाँ डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर और साथ ही साथ एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा। ये देखिए, तो बेकिंग पाउडर यहाँ पे जितना जाएगा उसका एक चौथाई बेकिंग सोडा जाएगा और बेकिंग पाउडर हमेशा ही थोड़ा ज़्यादा जाता है। तो एक चम्मच बेकिंग पाउडर, एक चौथाई चम्मच बेकिंग सोडा। और बेकिंग पाउडर नहीं है तो कोई बात नहीं, सोडा थोड़ा ज़्यादा डाल देना। दो से तीन चम्मच तेल डाल दिया है, चार बड़े चम्मच डालना है दही। अब हम यहाँ पे इसे अच्छे से मिलाएंगे इस तरीके से। पिसी हुई शक्कर ज़रूर डालना और हो सके तो अगर बेकिंग पाउडर है तो ज़रूर डालना। इस तरीके से हम देखेंगे कि आधे घंटे के अंदर हमारा जो ये आटा हम लगा रहे हैं ना, ऐसा खमीर उठ जाएगा बिना यीस्ट के, कि हमारे जो कुलचे हैं ना बहुत ही मुलायम बनेंगे, बिल्कुल जैसे बाज़ार वाले कुलचे होते वैसे। गीला गीला इसका आटा लगाना है, ढक्कन से ढक के गर्म जगह पे रख देंगे, अगर धूप है तो धूप में रख दीजिए। अब यहाँ पर जो चने हैं इन्हें देखिए, हमने उबले हुए छोलों को निकाल लिया है एक बड़े बर्तन में। इन्हें अभी हम मैश कर लेंगे। अगर मटर होते हैं ना, मटर में आप ज़्यादा सीटी लगा दो तो वो बर्तन यानी कुकर में ही मैश हो जाते हैं, तो उन्हें मैश करने की ज़रूरत नहीं होती है। अब इसमें हम डालेंगे लाल मिर्ची का पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च है, स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे क्योंकि मैंने चने को उबालने में नमक नहीं डाला था। तो सादा नमक और काला नमक दोनों जाएंगे इस रेसिपी में। और इसी के साथ साथ इसमें हम और भी कुछ मसाले मिलाने वाले हैं टेस्ट के लिए। पहले तो इसमें थोड़ा सा जाएगा धनिया का पाउडर, आधी चम्मच के जितना, थोड़ा सा जाएगा आमचूर का पाउडर। खट्टी वाली जो भी चीज़ें हम मिला रहे हैं काफ़ी थोड़ी थोड़ी ही मिलाना, जिससे कि ज़्यादा खट्टी ना हो जाए। अब हमने यहाँ डाला है जीरा पाउडर आधी चम्मच, इमली का पेस्ट डाला है एक चौथाई चम्मच, क्योंकि ये बहुत गाढ़ा है। साथ ही साथ हम इसमें नींबू भी यूज़ करने वाले हैं, हमने आमचूर भी यूज़ किया है। अब हम डालेंगे कटे हुए, बारीक कटे हुए हरी मिर्च और प्याज अपने टेस्ट के हिसाब से। साथ ही इसमें टमाटर भी जाएगा और नींबू यहाँ पे बिल्कुल थोड़ा सा एक चौथाई नींबू लिया है। डिपेंड करता है कि आपने चने कितने लिए हैं। मैंने एक कटोरी चने भिगोए थे। हरा धनिया इसमें हम डाल देंगे और चाट मसाला है तो आप चाट मसाला भी डाल सकते हो। यहाँ पर गोलगप्पे का पानी डाल सकते हो आप इसको गाढ़ा करने यानी पतला करने के लिए, जैसे वो स्ट्रीट स्टाइल में बनाते हैं गोलगप्पे का पानी वगैरह डालते हैं। सो अब जो है इसे हमने मिक्स कर लिया है और इसे हम साइड में रख देंगे। यहाँ पर जो है देखिए हमारा जो ये बैटर है, ये सॉरी जो हमारा डो है, ये बहुत ही अच्छी तरीके से फूल चुका है। थोड़ा सा हाथों में तेल लगाएंगे और देखिए यहाँ पर आप ये कितना अच्छे से फूला है, बिल्कुल एकदम इसमें जाली दिख रही है, जैसे खमीर उठने के बाद होता है ना, बिल्कुल वैसे ही हो गया है। हाथों में तेल लगा करके इसे हम एक बार और इस तरीके से मल लेंगे। अब हम एक मीडियम साइज़ का पेड़ा लेंगे, जितने बड़े आप कुलचे बनाना चाहते हो, मैं वही साइज़ रखूँगी जैसा वो स्ट्रीट स्टाइल वाले रखते हैं। कुछ इस तरीके से एक बढ़िया सा चिकना चिकना गोल गोल पेड़ा आपको बना लेना है। इसे अब हम सूखे आटे की मदद से भी यानी सूखे मैदे की मदद से भी बेल सकते हैं, तेल की मदद से भी बेल सकते हैं। मैं दोनों तरीके से बेल के आपको यहाँ पे दिखाती हूँ। तो अब यहाँ पर जो है थोड़ा पहले हम तेल लगाएंगे, जिसमें हम बेल रहे हैं बोर्ड में उसमें भी हम तेल लगाएंगे और साथ ही साथ में लोई में भी लगाएंगे। लंबा बेलूँगी मैं, आप गोल बना सकते हो। वैसे स्ट्रीट स्टाइल बना रहे हैं तो मुझे चाहे भटूरे हो या कुलचे हों लंबे ही पसंद हैं, इसलिए मैंने इन्हें लंबा कर लिया है। हल्का मोटा रखना है, जैसे आप भटूरा बेलते हो ना थोड़ा मोटा, वैसे ही। अब किसी भी तवे या पैन में आप डाल दो, ज़्यादा गर्म ना हो। अब हम थोड़ा पानी का छींटा लगाएंगे और जल्दी से ढक्कन बंद कर देंगे, जिससे कि जो भाप बने वो अंदर ही रहे। और एक मिनट के बाद आप देखिए इसमें थोड़े-थोड़े बबल आने लगे हैं, क्योंकि इसमें खमीर उठाया था इसलिए इसमें बबल आ गए हैं। दूसरी साइड से पलट के फिर से पानी का छींटा देंगे और इसे ढक्कन से कवर कर देंगे आधा मिनट के लिए। और इसके बाद में हम इसे फिर गैस को, आंच को अब हम तेज़ करेंगे और दबा दबा के हल्का सा हम इसे अच्छे से पका लेंगे। ज़्यादा क्रिस्पी नहीं करना होता है, हमने पहले भाप में इसे लो फ्लेम में पकाया हुआ है तो ये अंदर से अच्छी तरीके से पक जाते हैं। इसमें ऊपर कलर भले ही नहीं आए, आपने देखा होगा अगर आपने वीडियोस भी देखी होंगी वहाँ की दिल्ली स्ट्रीट स्टाइल के जो छोले कुलचे होते हैं, वो जो कुलचे का रंग होता है ना बहुत लाइट होता है, लेकिन वो खमीर की वजह से इतने अच्छे से वो पकाए जाते हैं। कुछ लोग इन्हें सूखा भी बनाते हैं, आप इसमें तेल भी लगा सकते हो या बटर लगा सकते हो। मैं इसमें थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल लगा रही हूँ, आप इन्हें ऐसे भी रख सकते हो अगर आप हेल्थ का थोड़ा ध्यान रखना चाहते हो तो। वैसे ये रेसिपी एक ऐसी रेसिपी है छोले कुलचे जिसे आप बिना एक बूंद तेल का इस्तेमाल किए भी बना सकते हो। देखिए हमारा कुलचा जो है वो फूल गया है, पलट लेंगे, देखिए अच्छा सा कलर आ गया है। और अब मैं इसे ज़्यादा देर तक नहीं पकाऊंगी, अदरवाइज़ ये फिर हार्ड हो जाएगा, कुलचे वाली सॉफ्टनेस इसमें नहीं रह जाएगी। और मैं इस कुलचे को अभी मैं कैसरोल के अंदर ही बंद करके रखूँगी, तुरंत मैं इसे कैसरोल में रखूँगी। कैसरोल में मैंने नीचे जो है नैपकिन लगाई हुई है, दूसरा वाला भी बेल के डाल दिया है, पानी का छींटा मारेंगे और सेम वे में ही इसे भी हम पका लेंगे।
तरीके से देखिए। तो यहाँ पर जो है मैंने आपको दोनों तरीके में दिखाऊंगी, कुलचे के भी और छोले के भी। तो देखिए कुछ इस तरीके से भी मैंने कुछ में थोड़ा धनिया पत्ता भी लगा के बेल लिया है, हल्के पानी की सहायता से इन्हें चिपका दिया था। और देखिए कितनी अच्छी तरीके से जो है बढ़िया फूले फूले बन रहे हैं। अब हम लगाएंगे अपने छोलों को तड़का। तो मैंने इसमें डाला है बटर, और बटर जब मेल्ट हो जाए तो इसमें डाल दीजिए थोड़ा सा जीरा, और जीरा को भी अच्छे से पका लीजिए। अब इसमें फिर से हम डालेंगे प्याज और टमाटर, लेकिन मोटे-मोटे कटे हुए। मैं स्ट्रीट स्टाईल वाला थोड़ा सा तरीका फॉलो कर रही हूँ, वो लोग भी इस तरीके का हल्का सा एक तड़का देते हैं बटर का छोले में। तो ये तड़के वाले छोले कुलचे हो गए। अगर आप तड़का नहीं देना चाहते हो तो आप जैसे बना के तैयार किए वैसे भी खा सकते हो। कसूरी मेथी ज़रूर डालना इसमें, स्ट्रीट स्टाईल वाले भी डालते हैं। तो वैसी ही रेसिपी को हम रिक्रिएट करने की घर पे कोशिश कर रहे हैं ताकि हमें जो है दिल्ली वाला थोड़ा वोड़ा जायका तो हमें घर पे स्वाद वो मिल सके। तो अब हमने यहाँ पे डाल दिया है धनिया पाउडर। धनिया पाउडर यहाँ थोड़ा सा ज़्यादा डाल दीजिए, थोड़ा सा मिर्ची पाउडर और डाल दिया है, चाट मसाला डाल दिया है थोड़ा ज़्यादा, गरम मसाला डाल दिया है थोड़ा सा, नमक का खास ख्याल रखिए। अब हम यहाँ पर ये छोले डाल देंगे। हमें इन छोलों को पकाना नहीं है, बस तड़के में मिक्स कर लेना है। अगर गोलगप्पे वाला पानी है तो अगर आप बना भी सकते हो, जो चटनी धनिया पुदीने मिर्ची वगैरह की चटनी बना के पानी में मिक्स करके आप उससे गोलगप्पे का पानी बना के इसमें डाल सकते हो, आधा गिलास पानी, उससे बहुत ही ज़्यादा इसमें जायका बढ़ जाएगा। तो बस इसे आपको ज़्यादा पकाना नहीं है, तड़के के साथ मिक्स कर दीजिए। हल्का नमक कम लग रहा है तो थोड़ा सा नमक मैं डाल देती हूँ। सर्व करने के टाइम पे आप इसमें बटर वगैरह और लगा सकते हो, प्याज का जो है सिरके वाला जो अचार इंस्टेंट वाला बना के आप ले सकते हो उसमें, या लच्छे वाले प्याज के साथ में सर्व कर सकते हो। जिस तरीके से आप करना चाहो अचार के साथ भी कर सकते हो। थोड़ा तीखा कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा सा मिर्ची और डाला और हरा धनिया डाल दिया है। तो इसके ऊपर से भी हम थोड़ा सा नींबू डालेंगे, क्योंकि स्ट्रीट स्टाईल है, छोले कुलचे हैं, थोड़े से खट्टे थोड़े से तीखे चटपटे होने चाहिए, तभी मज़ा आएगा इनको कुलचों के साथ खाने में। क्योंकि कुलचे एक तरीके से फ्लैट ब्रेड की तरह ही हैं, तो कुलचे थोड़े मोटे होते हैं, उनमें नमक वगैरह नहीं है इतना, तो उस हिसाब से आपको ध्यान रखना है टेस्ट का। इसमें थोड़ा सा आपको तीखा चटपटा ही बनाओगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। मैं यहाँ पे छोले निकाल ले रही हूँ और इसके साथ ही साथ मैं आपको यहाँ कुलचे सर्व करके दिखाती हूँ। कुलचों को मैंने रखा है बंद करके और इतने अच्छे कुलचे बने हैं कि मैं क्या बताऊँ। यहाँ पे देखिए कितना अच्छा कलर आया है, बहुत ही सॉफ्ट बने हैं कि आप मुट्ठी में बंद कर दो कुलचों को और खोल दो तो वैसे के वैसे हो जाएंगे। और एकदम जैसे वो मार्केट वाले होते हैं, ठेले वाले देते हैं, बिल्कुल वैसे ही। मुझे तो खा के बहुत ही ज़्यादा मज़ा आया था। सो यहाँ पे आपको मैं तोड़ कर भी दिखा देती हूँ। अंदर से भी बिल्कुल अच्छी तरीके से पक गए हैं। कई बार भटूरा होता है कि नहीं पकता, लेकिन कुलचे स्टीम यानी हमने जो पानी का छींटा दे दे के इन्हें पकाया है, बहुत अच्छे से पके हैं। तो एंजॉय एंजॉय कीजिए आप इस छोले कुलचे की रेसिपी को। अगर पसंद आई हो वीडियो तो लाइक शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ऐसी और वीडियोस को आसानी से सीखने के लिए।